देखिए mayawati की बात करें तो mayawati पूरी कोशिश करती हुई नजर आ रही है। लोकसभा चुनाव में भी mayawati ने एक बड़ा ऐलान किया था, किसी भी पार्टी के साथ गठबंधन नहीं करेंगी, लेकिन जैसे ही अब उपचुनावों से पहले भारतीय जनता पार्टी के विधायक आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल mayawati को लेकर करते हुए नजर आते हैं, उसके बाद
जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के विधायक ने ये टिप्पणी की है mayawati को लेकर, तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से सभी नेता सवाल उठा रहे हैं, यहाँ पर akhilesh yadav हैं, chandrashekhar azad हैं, मांग कर रहे हैं कि मानहानि का केस दर्ज होना चाहिए, एफआईआर होनी चाहिए। तो
जी देखिए, सबसे बड़ी बात है कि वाकई काफ़ी समय से कयास इस बात के लगाए जा रहे थे कि बसपा और समाजवादी पार्टी के बीच में गठबंधन हो सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं देखिए बसपा सुप्रीमो mayawati ये सोच रहे हैं कि गठबंधन अगर करती हैं तो उतना फायदा उन्हें नहीं मिलेगा।
नमस्कार, मैं हूं माही सिंह और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। आज आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम देश की हकीकत में। आज बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश की सियासत को लेकर, और अगर बात करें mayawati की तो mayawati को बीते लोकसभा चुनाव में बड़ा झटका लगा। 432 सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारती हैं, लेकिन एक भी सीट पर जीत नहीं दर्ज कर पाती। उसके बाद akhilesh yadav उनके ऊपर एक अटैकिंग मोड में नजर आते हैं, लेकिन भारत बंद को लेकर जिस तरीके से akhilesh yadav और mayawati को एक दूसरे का समर्थन मिलता है, उससे ये माना जाने लगा कि हो सकता है कि akhilesh yadav और mayawati का गठबंधन हो जाए। लेकिन mayawati अचानक से एक ट्वीट करती हैं और फिर वो सपा के ऊपर गेस्ट हाउस कांड को लेकर आरोप लगाने लगती हैं और वो साफ तौर पर कहती हैं कि 2 जून 1995 में जिस तरीके से उनके ऊपर जानलेवा हमला हुआ, उसमें सपा और कांग्रेस उतनी ही भागीदार थी, लेकिन वो भारतीय जनता पार्टी और विपक्षी पार्टियों को सपोर्ट करते हुए नजर आती हैं और ये कहती हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने ही उनके साथ खड़ी होती हुई नजर आई, उनका सहारा बनी। ऐसे में क्या माना जा सकता है कि क्या mayawati का जो एक रुख है भारतीय जनता पार्टी को लेकर वो नर्म पड़ता हुआ नजर आ रहा है? क्योंकि ये बात इसलिए निकल कर आ रही है क्योंकि mayawati के ऊपर हमेशा से भारतीय जनता पार्टी का बी टीम होने का आरोप लगता हुआ नजर आया है और इस बार के लोकसभा चुनाव में भी mayawati की वजह से भारतीय जनता पार्टी को 16 से 17 सीटों का फायदा भी देखने को मिला। तो क्या ये समीकरण आने वाले 2027 के विधानसभा चुनाव में भी देखने को मिल सकते हैं, या फिर हरियाणा चुनाव, दिल्ली चुनाव, या फिर और उत्तर प्रदेश में जो उपचुनाव की सीटें हैं उस पर भी mayawati भारतीय जनता पार्टी को फायदा पहुंचाते हुए नजर आएंगी। आज इन्हीं तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे। हम अपने न्यूज रूम में मौजूद हैं, हमारे साथ राहुल मौजूद हैं। राहुल से जानेंगे। राहुल, जिस तरीके से mayawati का रुख बदला है, पहले akhilesh yadav को धन्यवाद बोलती हैं, akhilesh yadav उनका समर्थन करते हुए नजर आते हैं। जिस तरीके से राजेश चौधरी mayawati के ऊपर कमेंट करते हैं उसका पुरजोर विरोध करते हैं akhilesh yadav, और कहीं ना कहीं ये माना जा रहा, जाने लगा था कि 2019 का समीकरण एक बार फिर से दोहराया जा सकता है।
क्या ऐसा कुछ हो सकता है या फिर अब मायावती किसी और पार्टी की तरफ रुख कर सकती हैं?
जी देखिए, सबसे बड़ी बात है कि वाकई काफ़ी समय से कयास इस बात के लगाए जा रहे थे कि बसपा और समाजवादी पार्टी के बीच में गठबंधन हो सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं देखिए बसपा सुप्रीमो मायावती ये सोच रही हैं कि गठबंधन अगर करती हैं तो उतना फायदा उन्हें नहीं मिलेगा और वोट बंटने की भी काफ़ी ज़्यादा जो है उम्मीद लग रही है। तो मायावती ये चाह रही हैं कि जो उत्तर प्रदेश में दस सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं उस चुनाव को अकेले अकेले लड़ा जाए। और जिस तरीके से देखिए चुनाव से पहले बहुत सारी खबरें उनको लेकर सामने आती हैं, जैसे राष्ट्रपति को लेकर खबरें सामने आ रही हैं, उसके बाद खबर सामने आती है कि क्या वो राजनीति से संन्यास लेंगे। तो इन तमाम अफवाहों का कहीं ना कहीं उन्होंने कहा जो अफवाहें उड़ाई जा रही हैं, इस तरीके की जो बातें कही जा रही हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। या तो ना तो वो राजनीति से संन्यास ले रही, ना वो राष्ट्रपति के लिए जो है आगे आती नजर आ रही है। लेकिन कहीं ना कहीं उन्होंने सीधे तौर पर ये साफ कर दिया है कि जो उत्तर प्रदेश में दलित समाज के लोग हैं, उन दलित समाज के लोगों के साथ वो पहले भी खड़ी थी और आज भी खड़ी हुई हैं। हालांकि देखिए दलितों का अगर हम जिक्र कर लेते तो दलित वोट बैंक इस, इस बार और ज़्यादा बढ़ने की उम्मीद इसलिए भी है क्योंकि जब से देखिए नगीना से जो सांसद हैं chandrashekhar azad ravan, उन्होंने एक बड़ी जीत नगीना से हासिल की और दलितों का बड़ा समर्थन उन्होंने कहा जाए तो हासिल किया है। और जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि मायावती भी लगातार उनका एक बयान सामने आया था जिसमें उन्होंने कहा कि अमीरों की पार्टी नहीं है, यहाँ पर जो है सब वर्ग के लिए काम किया जाता है। तो वोट बैंक की जो राजनीति शुरू हुई है और मायावती को इस बात का डर है कि akhilesh yadav के साथ मिलकर चुनाव लड़ती तो कहीं उन्हें झटका ना खाना पड़े, क्योंकि देखिए akhilesh yadav के पास या साथ यानी कि सपा के साथ कांग्रेस ऑलरेडी जो है वो चुनाव लड़ रही है और देखिए सीट बंटवारा भी हो चुका है। तो कहीं ना कहीं मायावती ये चाह रही हैं कि वो अकेले उत्तर प्रदेश में उतरें और जो जनाधार बसपा का खो गया है उसको कहीं ना कहीं वो अपने साथ जोड़ने का काम करे, जो दलित वोट बैंक छटक गया है उसको अपने साथ जोड़ने का काम करे। तो जो गेस्ट हाउस कांड का जो जिक्र उन्होंने किया है, क्या ये जो है उन्हें उपचुनाव में बड़ी सफलता हासिल दिलाएगा? ये वाकई देखने वाली बात होगी।
जी, वाकई में कहीं ना कहीं मायावती ने पुराना इतिहास दोहराकर वोट बैंक को साधने का प्रयास किया है या फिर mayawati akhilesh yadav के साथ नहीं है ये बात दिखाना चाहती हैं, दर्शाना चाहती हैं, कहीं ना कहीं ये सवाल खड़ा होता है। लेकिन उसके साथ ही देखा जाए chandrashekhar azad ravan जिस तरीके से मायावती को सपोर्ट करते हुए नजर आते हैं राजेश चौधरी के मामले में, उससे कहा जा सकता है कि क्या आने वाले दिनों में या दो हज़ार सत्ताईस के विधानसभा चुनाव में इन दोनों के गठबंधन की कोई संभावना बनती है? अगला सवाल शालिनी से लेंगे। शालिनी, क्या लगता है कि जिस तरीके से chandrashekhar azad mayawati को सपोर्ट करते हुए नजर आए और उन्होंने यहाँ तक बोल दिया कि BJP के लोगों को और जिस नेता ने बोला है उसको जूते से मारना चाहिए और इस तरीके के वक्तव्य जो हैं वो बहन जी के लिए बर्दाश्त नहीं करेंगे, क्या लगता है इसके क्या मायने निकाले जा सकते हैं?
जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के विधायक ने ये टिप्पणी की है मायावती को लेकर, तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से सभी नेता सवाल उठा रहे हैं, यहाँ पर akhilesh yadav हैं, chandrashekhar azad हैं, मांग कर रहे हैं कि मानहानि का केस दर्ज होना चाहिए, एफआईआर होनी चाहिए, तो और सीधे तौर पर अब भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साध रहे हैं, कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी अगर इसको लेकर कोई एक्शन नहीं लेती है तो ऐसे में साफ तौर पर कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी भी इस पूरे बयान का समर्थन करती हुई नजर आ रही है। मायावती ने साफ तौर पर यह कह दिया है कि भारतीय जनता पार्टी अगर इसका विरोध नहीं करेगी तो साफ तौर पर भारतीय जनता पार्टी का भी यही मानना है। और ऐसे में लगातार केस दर्ज होने की जो मांग है वो सामने उठती हुई नजर आ रही है। chandrashekhar azad लगातार मायावती का समर्थन करते हुए नजर आए हैं, हमेशा वो ये कहते नजर आए हैं कि मायावती ने कभी मुझे सही नहीं समझा, लेकिन इसके बावजूद भी मैं उनका सम्मान करता हूं, मैं उनकी इज्जत करता हूं। आम चुनावों में वो मायावती के साथ गठबंधन करना चाह रहे थे, बहुजन समाज पार्टी के साथ गठबंधन करना चाह रहे थे। हालांकि उन्होंने एक बड़ी वजह ये बताई कि चुनावों में वो काफी ज्यादा व्यस्त थे, जिसके कारण वो उनसे बात नहीं कर पाए और गठबंधन नहीं हो पाया। अब जिस तरीके से akhilesh yadav mayawati का समर्थन करे, chandrashekhar azad जो है वो मायावती का समर्थन करे, तो कयासों का दौर ये शुरू हो गया है कि क्या मायावती अब chandrashekhar azad के साथ उत्तर प्रदेश में गठबंधन करेंगी या फिर akhilesh yadav. वो तो चाहते ही हैं कि आम चुनावों में जो नुकसान उन्हें 16 से 20 सीटों पर झेलना पड़ा है वो नुकसान अब विधानसभा चुनावों में ना झेलना पड़े। तो 2027 तक वो यही कोशिश करेंगे कि जो बहुजन समाज पार्टी है वो उनके साथ जुड़ जाए। न केवल विधानसभा चुनाव बल्कि यहाँ देखा जाए तो जो उपचुनाव होने हैं उसमें भी वो कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं कि मायावती इंडिया गठबंधन के साथ जुड़ जाए, जिससे पूरे देखा जाए पूरे यहाँ पर जो 10 की 10 सीटें हैं वो अब इंडिया गठबंधन के खाते में आ जाए, समाजवादी पार्टी को मिल जाए। तो यही कयासों का दौर अब और ज्यादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन मायावती ने जिस तरीके से akhilesh yadav पर ही निशाना साध दिया है तो कहीं ना कहीं इस पर मायावती का ये कहना है कि साफ तौर पर akhilesh yadav उस समय चुप क्यों थे, कांग्रेस पार्टी उस समय चुप क्यों थी। तो ऐसे में साफ तौर पर यह कहा जा सकता है कि मायावती अभी भी कहीं ना कहीं यही सोचकर चल रही है कि उत्तर प्रदेश में वो शायद अब किसी के साथ गठबंधन ना करे।
जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं मायावती ने तो अपना रुख साफ कर दिया है कि वो किसी के साथ गठबंधन नहीं करेंगी, लेकिन क्या वाकई में मायावती जिस तरीके से उनकी पार्टी का जनाधार कम होता हुआ नजर आ रहा है, लगातार गिरता हुआ नजर आ रहा है, इनेलो के साथ उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद कहीं ना कहीं गठबंधन किया, तो क्या वही समीकरण उत्तर प्रदेश में भी दोहराए जा सकते हैं? दस सीटों पर उपचुनाव है, ऐसे में मायावती का क्या रुख रहेगा? अगला सवाल नाजमीन से लेंगे।
नाज़मीन, क्या लगता है कि जिस तरीके से मायावती उपचुनाव में पहली बार उतरने की कोशिश कर रही हैं, गठबंधन के लिए भी उन्होंने इनेलो के साथ हाथ बढ़ाया है, क्या लगता है कि इस बार इसका कोई फायदा देखने को मिल सकता है या पार्टी का गिरता हुआ स्तर मायावती किस तरीके से सुधारने का प्रयास कर सकती हैं?
देखिए, मायावती की बात करें तो मायावती पूरी कोशिश करती हुई नजर आ रही है। लोकसभा चुनाव में भी मायावती ने एक बड़ा ऐलान किया था किसी भी पार्टी के साथ गठबंधन नहीं करेंगी, लेकिन जैसे ही अब उपचुनावों से पहले भारतीय जनता पार्टी के विधायक आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल मायावती को लेकर करते हुए नजर आते हैं।
हम्म। हम्म।
उसके बाद chandrashekhar azad हो, akhilesh yadav हो, वो समर्थन करते हैं, मायावती का बचाव करते हुए नजर आते हैं।
हम्म।
उस दौरान आप देखिए कि मायावती एक बड़ा ट्वीट करती हुई नजर आती है कि जो पार्टियां आरक्षण पर नहीं बोल सकती, जो पार्टियां यहाँ पर दलितों के बारे में नहीं सोच सकती है, उनके साथ गठबंधन करने का विचार कहीं ना कहीं सही नहीं होगा।
हम्म।
यानी कि वो साफ तौर पर इनकार करती हुई नजर आती हैं कि हम गठबंधन नहीं करेंगे।
हम्म। हम्म।
वहीं गठबंधन से इनकार करती हैं, लेकिन हरियाणा में हम गठबंधन देखते हैं विधानसभा चुनाव से पहले, तो ये दर्शाता है कि मायावती अब विधानसभा चुनाव से पहले अब ऐसे फैसले ले रही है जिससे उन्हें फायदा होता हुआ नजर आए।
जी। जी।
जैसा कि अगर अगर हम हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में जाट और दलित वोट बैंक कहीं ना कहीं असर डालता है और इसी आधार पर अभय चौटाला ने मायावती संग हाथ भी मिलाया है और 21% के करीब अगर हम बात करें तो दलित वोट बैंक नजर आता है।
जी। हम्म।
तो अब इसी के आधार पर मायावती उतर रही है। उत्तर प्रदेश में भी देखिए, अगर विधानसभा चुनाव में भी समय बाकी है, उपचुनावों में अकेले लड़ने की बात करती हैं, ऐसा ना हो कि उपचुनाव बीत जाने के बाद मायावती जो अभी तक अकेले चलने की बात कर रही थी उत्तर प्रदेश में, उस चुनावों के दौरान भी उन्हें सपा या asp के साथ हाथ मिलाना पड़ जाए।
हम्म। जी। हम्म। जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं मायावती नकारते हुए तो नजर आ रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मजबूरी भी बन सकती है कि आने वाले दिनों में वो गठबंधन कर लें, क्योंकि जो रणनीति वो बनाने की कोशिश कर रही हैं वो अपना पुराना इतिहास फिर से दोहरा रही हैं। क्या उसी इतिहास के दम पर जो चार बार वो मुख्यमंत्री के पद पर आसीन हुई थी, क्या वही सपना फिर से एक बार मायावती सजोती हुई नजर आ रही हैं? और जो समीकरण उत्तर प्रदेश में इस बार बन रहे हैं, क्या मायावती उसमें कामयाब हो पाएंगी या नहीं? आपको क्या कुछ लगता है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा NEXT9NEWS पर।